आज हम दोस्तों देखेंगे इस वीडियो में कि जो important work होता है slab casting करने से पहले आज उस topic पर हम बात करने जा रहे हैं दोस्तों जैसा कि आप लोग जानते हैं electric work के बारे में हम बात करेंगे आज कि दोस्तों जब हम slab का steel बांध लेते हैं उसके बाद हमें conducting pipe का जो work होता है वो पहले करना होता है दोस्तों slab cast करने से पहले ऐसा अगर हम करते हैं तो हमारा जितना भी electrical point होता है दोस्तों जहां जहां point आ रहा है वो सारा point proper तरीके हो जाता है दूसरी चीज दोस्तों कि जो conducting हम करते हैं उसका जो bending होता है दोस्तों जो कि आप देख पा रहे होंगा दोस्तों इस वीडियो में किस परकार से इसको bend कर रहा है यह प्रोपर तरीके से fixing होना चाहिए chemical लगा कि कास्टिंग करते वक्त आपका जो conducting pipe होता है वो प्रोपर तरीके से रहे नहीं तो कास्टिंग करते वक्त बहुत सारे क्या होता है दोस्तों कि जो conducting pipe हो खुल जाता है जहां पे हम joint करते हैं दोस्तों उसके लिए आप जो इस technique को देख रहे हैं बेंडिंग को वायर बेंडिंग दोस्तों इस परकार से इसको बांधना है दोनों साइड ताकि जो concrete का प्रेसर लोड जब आएगा दोस्तों तो यह खुल ना पाए नहीं तो दोस्तों अगर कास्टिंग करते वक्त अगर मिस्तिरीन देहान नहीं दिया और यह जो कंड्यूक्ट पाइप में कुल गया है तो दोस्तों आपका जितना भी वायरिंग का वर्क होता है वो खराब हो जाएगा दोस्तों तो आप सलैप का जो आपका सीलिंग में जैसे की फैन हुआ लाइट्स हुआ तो उसका वायरिंग प्रोपर तरीके से नहीं हो पाएगा दो तो इस चीज़ू को दियां रखें दोस्तों अगर आप मिस्ती एं तो भी या तो फिर नौमरल बंदे तो भी इस चीज़ू को दोस्तों द्यान में रखते हुए रह चास्टिंग करवाय है और हाँ यह चीज़ और दियान रखें पीज़वार ने डबल जाली में श्टील ह इसमें चेर का यूस जरूर परेंगे है